हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे जो EDUTERIYA का 5000 GK book है उसका अगला पार्ट, जो कि बिहार दरोगा और बिहार एसएससी और बिहार पुलिस के लिए बहुत ही लाभदायक बुक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में लोकतंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि, आपको बताना है कि भारत में जो लोकतंत्र है किस तथ्य पर आधारित है। तो इसमें हो जाएगा जनता को सरकारों को चुनने तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। जनता को सरकार चुनने तथा बदलने का जो है अधिकार प्राप्त है। वही कहेगा कि मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है, तो इसमें हो जाएगा अमेरिका। और संघीय व्यवस्था कहेगा किस किस देश का संविधान से लिया गया है, तो ये हो जाएगा कनाडा से। और संविधान सभा कहेगा कब लागू किया गया था, 26 जनवरी 1950 में। आगे देख लेंगे, दो नंबर क्वेश्चन है, भारत में संसदीय सरकार की निम्नलिखित विशेषताएं हैं। भारत में संसदीय सरकार की निम्नलिखित विशेषताएं हैं, तो बोल रहा है कि इनमें से कौन सा कथन जो है सही है, तो इसमें केवल दो सही है। देख लेते हैं, बगैर सांसद बने कोई व्यक्ति केवल छः माह तक मंत्री पद पर रह सकता है, ये सही है। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं, मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उच्च सदन के प्रति उत्तरदायी होता है। मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उच्च सदन के प्रति नहीं उत्तरदायी होता है, ये निम्न सदन के प्रति उत्तरदायी होता है। और निम्न सदन कहा जाता है लोकसभा को, और उच्च सदन कहेगा तो राज्यसभा को कहते हैं। और देख लेते हैं, मंत्री अपना पद संभालने से पहले लोकसभा अध्यक्ष के समक्ष शपथ लेता है। वो लोकसभा अध्यक्ष समक्ष शपथ नहीं लेता है, वो सामान्य रूप से शपथ लेता है। चार नंबर हो जाएगा, भारत में राष्ट्रपति वास्तविक कार्यपालिका, भारत में जो राष्ट्रपति हैं ये वास्तविक कार्यपालक होते हैं, ये गलत है। भारत में जो वास्तविक कहेगा कार्यपालक कौन है, तो प्रधानमंत्री हो जाएंगे। आगे देखेंगे, तीन नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, मूल अधिकारों से असंगत या उनकी अल्पीकरण करने वाली विधियों को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत शून्य घोषित किया गया है। अब से पढ़ लेते हैं, मूल अधिकारों से असंगत या उनकी अल्पीकरण करने वाली विधियों को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत शून्य घोषित किया गया है, तो यह हो जाएगा अनुच्छेद तेरह। मूल अधिकारों का उल्लेख अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक में किया गया है। और अनुच्छेद इक्कीस में कहेगा तो परा एवं दैहिक स्वतंत्रता है। अनुच्छेद उन्नीस में कहेगा तो नागरिक की स्वतंत्रता दिया गया है। वही अनुच्छेद उन्नीस के ए में कहेगा तो बोलने की स्वतंत्रता दी गई है। अनुच्छेद सैंतीस में है कि राज्य के नीति निर्देशक जो तत्व है ये न्यायालय द्वारा परिवर्तित नहीं होगी। आगे देख लेते हैं, चार नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अधिवृद्धि निम्नलिखित में से कहाँ उल्लेखित किया गया है? यह उल्लेखित किया गया है संविधान की राज्य के नीति निर्देशक तत्व में, और इसका उल्लेख किया गया है छत्तीस से इक्यावन अनुच्छेद में। वही कहेगा कि संविधान के मूल अधिकार का उल्लेख किस अनुच्छेद में है, तो बारह से पैंतीस तक। प्रस्तावना की जो भाषा है ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा कहेगा तो अनुच्छेद इक्यावन में है। संविधान के मूल कर्तव्य कहेगा तो अनुच्छेद इक्यावन के क में है। आगे देख लेते हैं, पाँच नंबर क्वेश्चन हो जाएगा। प्रथम प्रथम जो पृथ्वी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? प्रथम पृथ्वी सम्मेलन हुआ था ब्राजील की राजधानी रियो डे जेनेरियो में, और डेट कहेगा तो उन्नीस सौ बानवे में। वही क्योटो प्रोटोकॉल कहेगा किस लिए किया गया था? तो ये जो वायुमंडलीय जो सी ओ टू के वायुमंडल में बढ़ रहा है उसको कम करने के लिए किया गया था क्योटो प्रोटोकॉल, और ये हुआ था जापान में उन्नीस सौ संतानवे में। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन का गठन कब हुआ था? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में। इसका मुख्यालय कहेगा तो जेनेवा हो जाएगा, और विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को ही मनाया जाता है। किस महाद्वीप को मानव जाति का जन्म स्थल माना जाता है? कह रहा है तो जन्म स्थल वाला महाद्वीप कहेगा तो अफ्रीका हो जाएगा। अफ्रीका को काला महाद्वीप भी कहते हैं, और प्रायद्वीपीय महाद्वीप कहेगा तो यूरोप हो जाएगा। और मानव का घर कहेगा किस महाद्वीप को कहते हैं? एशिया महाद्वीप को। मानव का घर हो जाएगा एशिया महाद्वीप, और मानव का जन्म स्थल वाला कहेगा तो अफ्रीका महाद्वीप हो जाएगा। और ऑस्ट्रेलिया में कहेगा तो एक भी ज्वालामुखी नहीं है। प्रमुख पर्वत एवं उसके सर्वोच्च बिंदु का सही मिलान कहेगा कि कौन सा सही नहीं है। प्रमुख पर्वत और उनके सर्वोच्च बिंदु का कौन सा सही मिलान नहीं है, तो इसमें हो जाएगा डी। आल्प्स का सर्वोच्च चोटी एल्ब्रुस नहीं होगा, आल्प्स का सर्वोच्च चोटी का नाम है एल्प्स। और रॉकी का सर्वोच्च चोटी का नाम है माउंट मैरी इल्बर्ट। हिमालय का सर्वोच्च चोटी हो जाएगा माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है अठासी सौ पचास मीटर। और एंडीज का सर्वोच्च चोटी कहेगा तो एकांकगुआ हो जाएगा। आगे देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा ग्रह बिना उपग्रह के है? यानी बिना उपग्रह वाला ग्रह बताना है, तो इसमें हो जाएगा शुक्र और बुध, ये दोनों का एक भी उपग्रह नहीं है। सबसे अधिक उपग्रह वाला कहेगा ग्रह कौन सा है, तो बृहस्पति हो जाएगा बानवे गो। मंगल ग्रह का तापांतर सबसे अधिक होता है, और बुध ग्रह पे कहेगा तो चुंबकीय क्षेत्र पाया जाता है। और वरुण ग्रह के खोज किए थे जोहान गैले उन्नीस सौ छियालीस में, वरुण को नेपच्यून भी बोलते हैं इंग्लिश में। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा नौ नंबर है, ग्लोब पर किस वृत्त को बृहत वृत्त कहा जाता है? ग्लोब पर विषुवत रेखा को बृहत वृत्त कहा जाता है। और विषुवत रेखा को दो बार काटने वाली कहेगी नदी कौन सी है? तो कांगो नदी हो जाएगी। कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी हो जाएगी माही नदी। और मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी हो जाएगी लिम्पोपो नदी। और देशांतर की कहेगा, देशांतर रेखा की संख्या कितनी है? तो 360 और अक्षांश की संख्या हो जाएगा 180। यूएसए के राज्य में सिलिकॉन वैली अवस्थित है, यानी कि अमेरिका के किस राज्य में सिलिकॉन वैली अवस्थित है? तो सिलिकॉन वैली का अमेरिका में हो जाएगा कैलिफोर्निया में स्थित है। भारत में सिलिकॉन वैली का बेंगलोर कर्नाटक में हो जाएगा। एक आता है साइलेंट वैली, साइलेंट वैली हो जाएगा केरल। आगे देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगें कैसी बनती है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगें बनती है फोटोन की गति के कारण। और प्रकाश की गति सबसे अधिक होता है निर्वात में, और निर्वात में प्रकाश की गति हो जाएगा तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड। सांगोला की संधि कहेगा कब हुआ था? सांगोला का संधि हुआ था सत्रह सौ पचास ईस्वी में, राजा राम द्वितीय और बालाजी बाजीराव के बीच हुआ था। सत्रह सौ अट्ठाईस में पालखेड़ा का युद्ध हुआ था बाजीराव प्रथम और हैदराबाद के निजाम के बीच में। तेरह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, मिलान करना है सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। रक्त प्लाज्मा क्या है? तो रक्त प्लाज्मा हल्के पीले रंग का तरल पदार्थ है। एल्बुमिन कहेगा तो एल्बुमिन ओस्मोटिक दाब स्थापित करता है। एल्बुमिन क्या करता है? तो ओस्मोटिक दाब स्थापित करता है। ग्लोबुलिन का कार्य है संक्रामक रोगों से रक्षा करना। और फाइब्रिनोजन का कार्य है रक्त का स्कंदन करना। आगे देखेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का मूल अधिकार क्षेत्र निम्नलिखित है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय का मूल अधिकार क्षेत्र हो जाएगा भारत सरकार और एक या अधिक राज्यों के बीच विवाद सुलझाना। और सर्वोच्च न्यायालय का गठन किया गया था 28 जनवरी 1950 में। आगे देखेंगे पंद्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किसी राज्य में अधिकतम कितने समय अवधि तक राष्ट्रपति शासन लागू रह सकता है? अधिकतम हो जाएगा तीन वर्ष तक और न्यूनतम होता है छः माह तक। राष्ट्रीय आपातकाल की उल्लेख किया गया है अनुच्छेद तीन सौ बावन में और वित्तीय आपातकाल का उल्लेख है अनुच्छेद 360 में। और राष्ट्रपति शासन लागू होता है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत। और जो आपातकाल है ये जर्मनी के संविधान से लिया गया है। चेलना एवं बिंबिसार के विवाह का विवरण मिलता है। चेलना एवं बिंबिसार के विवाह का विवरण किसमें मिलता है? ललित विस्तार में।
मुद्रा राक्षस के कहेगा लेखक कौन है? विशाख दत्त हो जाएंगे। मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य के प्रशासन के बारे में उल्लेख किया गया है और अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों का उल्लेख किया गया है। आगे देखेंगे सत्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, एकमात्र बौद्ध सभा जिसका आयोजन बिहार में नहीं किया गया था तो ये हो जाएगा चतुर्थ, और ये किया गया था कुंडलवन जम्मू कश्मीर में। पहला बौद्ध सभा का आयोजन हुआ था राजगिरी में, दूसरा कहेगा तो वैशाली में और तीसरा कहेगा तो पाटलिपुत्र में। यह तीनों बिहार में स्थित है। और कहेगा किसका शासनकाल था तो पहला में हो जाएंगे आकाश शत्रु, दूसरा हो जाएगा कालाशोक, तीसरा हो जाएगा अशोक और चौथा में हो जाएगा कनिष्क। आगे देखेंगे अठारह नंबर क्वेश्चन है, भारत में हीरा धारण करने वाला क्षेत्र कौन सा रॉक सिस्टम है? तो इसमें हो जाएगा विंध्याचल। भारत में हीरा धारण करने वाला क्षेत्र कौन सा रॉक सिस्टम है? तो विंध्याचल। धारवाड़ कहाँ स्थित है? तो कर्नाटक में स्थित है। प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहाँ पर किया गया था? प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहेगा तो यह किया गया था पाटलिपुत्र में और इसका अध्यक्षता कहेगा किसने किया था? तो अस्तुल भद्र ने किए थे। और वही प्रथम जैन महासभा में ही जैन धर्म का श्वेतांबर और दिगंबर में विभाजित हो गया था। और दूसरा कहेगा जैन महासभा कहाँ हुआ था? तो बलभी गुजरात में हुआ था और इसका अध्यक्षता किए थे क्षमा श्रवण ने। और प्रथम बार कहेगा महावीर कहाँ पे उपदेश दिए थे? महावीर बोल रहा है कहाँ उपदेश दिए थे? तो राजगिरी में। यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा, गौतम बुद्ध कहेगा पहली बार उपदेश कहाँ दिए थे? तो ये सारनाथ में दिए थे और महावीर कह देगा तो राजगिरी में दिए थे। महावीर का जन्म हुआ था वैशाली जिला बिहार में 540 ईसा पूर्व में। आगे देख लेंगे बीस नंबर क्वेश्चन है, किस वंश के शासकों ने ब्राह्मणों एवं बौद्ध भिक्षुओं को भूमि अनुदान देने की प्रथा प्रारंभ की? तो इसमें हो जाएगा सातवाहन वंश। सातवाहन वंश के संस्थापक थे सिमुक और सातवाहन वंश ने पहली बार शीशा का सिक्का जारी किया था। और वही कह देगा कि सोने का सिक्का कि सर्वप्रथम किसने जारी किया था? तो हिंद यूनानी ने। गुप्त वंश के संस्थापक हो जाएगा श्री गुप्त। और बुद्ध की खड़ी जो प्रतिमा बनाई गई थी यह कुषाण वंश में बना था, यानी कि कुषाण काल में। पल्लव वंश के कहेगा संस्थापक कौन थे? तो सिंह विष्णु हो जाएंगे और राजधानी हो जाएगा कांचीपुरम। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, एल्काइन का आणविक सूत्र होता है। एल्काइन का आणविक सूत्र हो जाएगा C N H two N minus two, alkane का हो जाएगा C N H two N plus two और एल्कीन का होता है C N H two N. आगे देखेंगे बाईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, कोशिका विभाजन के किस अवस्था में क्रोमोसोम स्पष्ट दिखाई देता है? तो इसमें हो जाएगा मध्य व्यवस्था। मध्य व्यवस्था या अवस्था में कोशिका विभाजन के जो क्रोमोसोम स्पष्ट दिखाई देते हैं। और पहली बार कोशिका विभाजन को किसने देखा था? तो 1855 में बिरचाऊ ने देखा था।
असूत्री जो विभाजन है ये अविकसित कोशिकाएं में होती है। असूत्री विभाजन कहाँ होता है? तो अविकसित कोशिकाओं में होता है। गुरुत्वाकर्षण नियतांक यानी कि बड़ा जी का विमीय सूत्र क्या है? M L M inverse L के पावर थ्री और टी के पावर माइनस टू हो जाएगा। बड़ा जी का मान आपसे कहेगा तो हो जाएगा छः पॉइंट छः सात गुणे दस के पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर और पर के जी स्क्वायर। आगे देख लेंगे चौबीस नंबर क्वेश्चन है, पेंटागोनिया मरुस्थल किस महादेश में अवस्थित है? पेंटागोनिया जो मरुस्थल है ये दक्षिण अमेरिका में स्थित है। और विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कहेगा तो सहारा हो जाएगा जो कि उत्तरी अफ्रीका में है। और सोनोरन कहेगा सोनोरन, सोनोरन मरुस्थल हो जाएगा उत्तरी अमेरिका में। और एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल हो जाएगा गोबी जो कि विश्व का सबसे बड़ा शीत मरुस्थल है और ये मंगोलिया में स्थित है। पच्चीस नंबर देख लेंगे, फॉकलैंड की जलधारा किस प्रकार की जलधारा है? फॉकलैंड जो जलधारा है ये ठंडी है और कहेगा किसका है तो अंटार्कटिका का है, अंटार्कटिक का है। आगे देख लेंगे छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, डीएनए की श्रृंखला बंद होती है। डीएनए की जो श्रृंखलाएं हैं बंदी होती है तो हाइड्रोजन बंध से। और डीएनए में कहेगा कौन कौन सी पाई जाती है? एडेनिन, गुआनिन, थाइमिन और साइटोसिन। ये डीएनए में पाई जाती है एडेनिन, गुआनिन, थाइमिन और साइटोसिन। और आरएनए में साइटोसिन के जगह यूरेसिल पाया जाता है। साइटोसिन के जगह आरएनए में कहेगा तो यूरासिल पाया जाता है, यूरेसिल भी या यूरासिल कहा जाता है। कौन सा पदार्थ पौधे के लिए एक सूक्ष्म पोषक होता है? तो इसमें हो जाएगा बोरोन। बोरोन जो पदार्थ है पौधे के लिए एक सूक्ष्म पोषक होता है। नाइट्रोजन कहेगा नाइट्रोजन तत्व में जमने वाला धातु हो जाएगा तो मैग्नीशियम। और मैग्नीशियम जो है क्लोरोफिल वर्णक में पाया जाता है, जिसके कारण जो पौधे के पत्ता है वो हरा होता है। आगे देख लेंगे अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, थ्रोम्बिन का काम है। थ्रोम्बिन का कार्य हो जाएगा रक्त के जमने में मदद करना। और शरीर के अंदर कहेगा रक्त किसके कारण नहीं जमता है तो हिपेरिन के कारण, और हिपेरिन के निर्माण होता है यकृत से। पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? पुलित्जर पुरस्कार हो जाएगा यह वास्तुकला के क्षेत्र में दिया जाता है, जिसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ अठहत्तर में। और पुलित्जर पुरस्कार कहेगा तो पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, जिसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सत्रह में। गायन के क्षेत्र में दिए जाने वाला पुरस्कार हो जाएगा ग्रैमी अवार्ड, और इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ अंठावन में। साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है ज्ञानपीठ ज्ञानपीठ पुरस्कार, जिसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ में। आगे देखेंगे तीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में भारत की सुदूर दक्षिण पहाड़ी कौन सी है? तो इसमें हो जाएगा सुदूर दक्षिण बोल रहा है तो कार्डेमम की पहाड़ी, जो कि केरल में स्थित है। और दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कहेगा तो अनाई अन्नामलाई हो जाएगा, जो कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। और नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कहेगा तो दोदाबेटा हो जाएगा, जिसकी ऊंचाई है छब्बीस सैंतीस मीटर, जिसकी ऊंचाई कितनी है छब्बीस सैंतीस मीटर। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा इकतीस नंबर, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा यह प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा केवल मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर प्राप्त होने पर ही कर सकता है? तो ये किया गया था चौबीस चौवालीसवां संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था और इसमें संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से निकालकर विधिक अधिकार में रख दिया गया था। बयालीसवां संविधान संशोधन कहेगा तो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। आगे देखेंगे बत्तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, नाबार्ड की स्थापना किस समिति की संतुष्टि पर हुई? नाबार्ड की स्थापना हुआ था शिवरामन समिति के तहत और नाबार्ड की स्थापना हुआ था बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी में। आगे देखेंगे और सब देख लेते हैं ऑप्शन। राजा चेलैया समिति जो है ये कर बंटवारे से संबंधित है। नरसिम्हन समिति कहेगा तो बैंकिंग सेवा सुधार से है और भगवती समिति का संबंध हो जाएगा बेरोजगारी से। आगे देख लेंगे तैंतीस नंबर है, सूची वन को सूची टू से मिलाना है। सूची वन में है कीट और सूची टू में हो जाएगा संचारित रोग। बालू मक्खी से होने वाला रोग कहेगा तो कालाजार हो जाएगा। और मादा क्यूलेक्स मच्छी मक्खी से होता है फाइलेरिया, मादा क्यूलेक्स मच्छी काटने से फाइलेरिया हो जाएगा। और घरेलू मक्खी काटने से हैजा होता है और मादा एनाफिलीज मच्छर से मलेरिया होता है। आगे देखेंगे चौंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान श्वेत विद्रोह हुआ था? किस वायसराय के कार्यकाल के दौरान जो है श्वेत विद्रोह हुआ था? तो ये हो जाएगा लॉर्ड रिपन। वर्नाक्यूलर कहेगा प्रेस एक्ट अधिनियम किसने लाया था? तो लॉर्ड लिटन लाए थे। डेट कहेगा था अठारह सौ अठहत्तर में। और वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त किए थे लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ बयासी ईस्वी में। लॉर्ड मिंटो के कार्यकाल में मार्ले मिंटो सुधार आया था उन्नीस सौ नौ में। और लॉर्ड रीडिंग का कार्यकाल था उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ छब्बीस तक और इन्होंने देवदासी प्रथा को समाप्त की। आगे देखेंगे पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, कांग्रेसी नेताओं द्वारा मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट की निंदा करने पर कई नरमपंथियों ने पार्टी छोड़कर निम्न में से कौन सी पार्टी का गठन किया? Indian National Liberal Federation. Indian National Liberal Federation party का गठन किया था। आगे देख लेंगे अगला क्वेश्चन है छत्तीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से किसने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किया? तो ये किए थे लॉर्ड रिपन कहेगा था अठारह सौ बयासी में। और किसने लागू किया था? लॉर्ड लिटन अठारह सौ अठहत्तर में। और लॉर्ड हार्डिंग पर कहेगा किसने बम फेंका था? तो रासबिहारी बोस फेंके थे। और कहेगा कब? तो उन्नीस सौ बारह में। लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में कांग्रेस का गठन किया गया था अठारह सौ पचासी में। लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में बंगाल का विभाजन हुआ था सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच में। रामोसी आंदोलन भारत के किस भाग में हुआ था? रामोसी जो आंदोलन था ये पश्चिमी तट पर हुआ था और कहाँ पे? पूना में। रामोसी विद्रोह हुआ था अठारह सौ बाईस ईस्वी में, जिसका नेता थे चित्तर सिंह। नेता कौन थे? चित्तर सिंह। आगे देख लेंगे अड़तीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, रॉलेट एक्ट पर विचार के लिए कांग्रेस का विशेष अधिवेशन बुलाया गया, इसके अध्यक्ष कौन थे? हसन इमाम। और जो उन्नीस सौ बीस में कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन हुआ था उसका अध्यक्षता किए थे वीर राघवाचारी ने। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी की उपनाम से जाना जाता है और रॉलेट एक्ट लाया गया था उन्नीस सौ उन्नीस में। तैमूर लंग का आक्रमण भारत पर हुआ, यानी कि तैमूर लंग ने भारत पर कब आक्रमण किया था तो तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में किए थे और उस समय शासन था मोहम्मद बिन तुगलक का। चौदह सौ चौदह ईस्वी में सैयद वंश का स्थापना हुआ था और जिसका संस्थापक थे कहेगा यानी कौन, किसने स्थापना किया था? खिज़्र खां। चालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से घोड़े की मृण्मय मूर्ति मिली है? तो यह मिला था सुरकोटदा से और सुरकोटदा स्थित है गुजरात में। रंगपुर के खोज किए रंगनाथ राव ने और रंगपुर भी गुजरात में स्थित है। कालीबंगा से जुते हुए खेत मिले थे और ये राजस्थान में स्थित है। बनवाली कहेगा तो ये हरियाणा राज्य में स्थित है। वैदिक काल में सोम देवता को किससे संबंधित माना जाता है? सोम देवता जो थे वनस्पति के देवता थे, जिनका उल्लेख ऋग्वेद के नौवां मंडल में किया गया है। और युद्ध और तूफान के कहेगा देवता कौन थे तो इसमें हो जाएगा इंद्र। आगे देखेंगे, जैन धर्म के तीसरे तीर्थंकर थे। जैन धर्म के तीसरे तीर्थंकर कौन थे आपको बताना है। तो जैन धर्म के जो तीसरे तीर्थंकर थे ये संभवनाथ थे और इनका प्रतीक चिन्ह कहेगा तो घोड़ा था। और जैन धर्म के दूसरा कहेगा तीर्थंकर कौन थे तो अजीतनाथ हो जाएंगे और इनका प्रतीक चिन्ह था हाथी। और नेमिनाथ जो थे जैन धर्म के इक्कीसवें तीर्थंकर थे और इनका प्रतीक चिन्ह था नीलकमल। जैन धर्म में स्थूलभद्र के जो शिष्य थे उन्हें श्वेतांबर कहा जाता था, जो कि श्वेत कपड़ा पहनते थे। और भद्रबाहु के जो शिष्य थे उन्हें दिगंबर कहा जाता था, जो कि नग्न रहते थे। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किस सुल्तान के काल में खलासा भूमि की अधिक पैमाने पर विकसित हुई? तो यह हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी के काल में। अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण की शुरुआत किए थे और गयासुद्दीन तुगलक ने नहर निर्माण की शुरू शुरुआत किए थे और सर्वाधिक कहेगा तो फिरोज शाह तुगलक किए। नहर निर्माण की शुरुआत किए गयासुद्दीन तुगलक और सर्वाधिक स्तर पर किए थे फिरोज शाह तुगलक। सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन मोहम्मद बिन तुगलक किए थे। आगे देखेंगे चौवालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, तबकात ए नसीरी के लेखक कौन है? तबकात ए नसीरी के लेखक हो जाएंगे मिन्हास उज सिराज। अल अलबरूनी का पुस्तक का नाम हो जाएगा किताब उल हिंद। जियाउद्दीन बर्नी का पुस्तक का नाम है तारीख ए फिरोज शाही। पैंतालीस नंबर हो जाएगा, हीमोसाइटोमीटर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? रक्त कोशिकाओं को गिनती करने के लिए। और रक्तचाप का मापा जाता है किससे? स्फिग्मोमैनोमीटर से। आगे देखेंगे छियालीस नंबर क्वेश्चन है, एक डायनेमो जिसे बिजली उत्पन्न करने के लिए जाना जाता है वास्तव में क्या कार्य करता है? ऊर्जा का कन्वर्टर करता है। यदि 100 वाट एक बल्ब प्रतिदिन 10 घंटे जलाया जाए तो प्रत्येक दिन कितने यूनिट विद्युत ऊर्जा व्यय होगी? तो इसमें होता है वाट और घंटे गुणा कर दीजिए और 1000 से भाग कर दीजिए तो एक यूनिट आएगा। आगे देखेंगे 48 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, कार्बन डेटिंग का प्रयोग किसकी उम्र निर्धारण करने के लिए किया जाता है? यह फॉसिल्स या जीवाश्म का। और पृथ्वी और चट्टानों का उम्र निर्धारण करने के लिए यूरेनियम डेटिंग का प्रयोग किया जाता है। आगे देख लेंगे उनचास नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, क्रय क्रय शक्ति क्षमता के आधार पर निम्न में से किस देश की अर्थव्यवस्था का विश्व में पहला स्थान है? तो इसमें हो जाएगा चीन और दूसरा हो जाएगा अमेरिका और तीसरा हो जाएगा अपना भारत। और वही जापान को उगते हुए सूर्य का देश कहा जाता है, ब्रिटेन को डूबते हुए सूर्य का देश कहा जाता है और दक्षिण का ब्रिटेन कहेगा तो न्यूजीलैंड हो जाएगा। उगते हुए सूर्य का देश हो जाएगा जापान और डूबते हुए सूर्य का देश हो जाएगा ब्रिटेन और दक्षिण का ब्रिटेन कहेगा तो न्यूजीलैंड हो जाएगा। आगे देखेंगे पचास नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किस पंचवर्षीय योजना में मानव संसाधन के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी? तो ये हो जाएगा आठवीं पंचवर्षीय योजना, जिसका कार्यकाल था उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे तक। पंचवर्षीय योजना की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। और वही कह देगा कि पंचवर्षीय योजना का अंतिम अनुमोदन कौन करता है? तो एनडीसी करता है, यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद, जिसका गठन हुआ था छः अगस्त उन्नीस सौ बावन में। कुछ वन लाइन ईयर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, देख लेते हैं। चोल वंश के संस्थापक कहेगा तो विजयालय हो जाएगा। और चोल वंश की राजधानी थी तंजावुर में। इस वंश के शासक जो राजराज प्रथम ने पहली बार श्रीलंका पर विजय पाया था। राजराज प्रथम पहली बार श्रीलंका पर विजय पाए थे। और वही कह देगा कि चोल वंश का जो विस्तार था किसके शासनकाल में अधिक हुआ था? राजेंद्र प्रथम के शासनकाल में। राजेंद्र प्रथम ने गंगे कोड चोल की उपाधि धारण की। आगे देखते हैं। और चोल वंश ने स्थानीय स्वशासन का नींव रखी थी। प्रसिद्ध नटराज मूर्ति कहेगा तो चोल वंश के शासनकाल में ही बना था। राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कहेगा तो दंती दुर्ग हो जाएगा और इस वंश की राजधानी कहेगा तो मान्यखेत थी। इस वंश के प्रमुख शासक कहेगा तो कृष्ण प्रथम हो जाएंगे, कृष्ण द्वितीय और अमोघ वर्ष थे। आगे देखेंगे एलोरा के जो प्रसिद्ध कैलाश मंदिर था इसका निर्माण कृष्ण प्रथम ने ही करवाए थे। त्रिपक्षीय संघर्ष में इस वंश के शासक ध्रुव ने कनौज पर अधिकार करने हेतु पाल वंश तथा प्रतिहार वंश के शासकों को पराजित किया। प्रसिद्ध कन्नड़ पुस्तक जो था कवि राजमार्ग की रचना कहेगा तो अमोघ वर्ष ने ही किया था। आगे देखेंगे पाल वंश के संस्थापक कहेगा तो गोपाल हो जाएंगे और इस वंश की राजधानी थी मुंगेर जो कि बिहार में थी। प्रसिद्ध उदंतपुरी विश्वविद्यालय का स्थापना करेगा तो गोपाल ने किए थे और इसी वंश के शासक देवपाल ने उदंतपुरी मठ की स्थापना किए थे। उदंतपुरी विश्वविद्यालय कहेगा तो गोपाल हो जाएगा और उदंतपुरी मठ कहेगा तो देवपाल हो जाएंगे। देवपाल ने जावा के शैलेंद्रवंशी शासक बालपुत्र देव के अनुरोध पर नालंदा में बौद्ध विहार के निर्माण हेतु पांच गांव दान में दिए थे। आगे देखेंगे गीत गोविंद के लेखक जो जयदेव थे और किसके दरबार में रहते थे तो लक्ष्मण सेन के दरबार में रहते थे। लोहार वंश के संस्थापक कहेगा तो संग्राम राज हो जाएंगे और प्रसिद्ध रजत रंगड़ी की रचना कहेगा तो कलहर द्वारा किया गया था। ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा या टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं सुबह स्टडी। और कुछ सुझाव या सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। मुझे सर्दी हो गया इसीलिए आवाज़ थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा। Thank you.